हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल genius himansh में। देखिए, बीपीएससी के जो तीसरे चरण की परीक्षा हुई थी और पेपर लीक हुआ था, उस लीक पेपर में मुख्य आरोपी यानी पाँच आरोपियों को पकड़ा गया है। तो पूरी अपडेट जानने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। देखिए, बीपीएससी शिक्षक भर्ती के तीसरे चरण की जो परीक्षा के पेपर लीक मामले में पाँच मुख्य आरोपियों को मध्य प्रदेश के उज्जैन से गिरफ्तार किया गया है। इसमें एक लड़की और चार लड़के हैं। इन्हें वहां की स्थानीय पुलिस की मदद से ईओयू की विशेष टीम ने गिरफ्तार किया है। शनिवार की सुबह इन सभी को उज्जैन स्थित एक होटल से गिरफ्तार किया गया, जहां ये लोग फर्जी नाम पते पर रह रहे थे। इन पांचों अभियुक्तों को गिरफ्तारी के बाद वहां के स्थानीय अदालत में पेश किया गया है और इसके बाद ट्रांजिट रिमांड पर इन सभी को पटना लाया जा रहा है। इनके रविवार की, की दोपहर तक यहां पहुंचने की संभावना जताई जा रही है और सोमवार यानी 22 अप्रैल को इन सभी को पटना के कोर्ट में पेश किया जाएगा। ये सभी बिहार के अलग-अलग जिलों में रहने वाले हैं और सुरक्षा कारणों के साथ जांच एजेंसी ने इनकी पहचान फिलहाल उजागर नहीं की है। यहां पहुंचने के बाद इनके बारे में विस्तृत जानकारी दी जाएगी और प्राप्त सूचना के अनुसार ये पांच अभियुक्त इस पेपर लीक कांड के मुख्य अभियुक्तों की फहरिस्त शामिल हैं। पेपर लीक कैसे हुआ, खुल सकता है राज। देखिए, पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ में प्रश्न पत्र कहां से, कैसे और किसकी मदद से लीक हुआ, इसकी पूरी जानकारी सामने आ सकती है। पेपर लीक कांड के इन मुख्य अभियुक्तों से सघन पूछताछ में कन, अन, कई अन्य महत्वपूर्ण बातों की जानकारी भी मिलेगी। अब बताया जा रहा है कि पेपर लीक होने के बाद ये सभी पांच अभियुक्त महाकाल का दर्शन करके उज्जैन भाग गए थे और वहीं अपनी पहचान बदलकर वहां रहने लगे थे। लेकिन जांच में सुराग मिलने पर ईओयू की टीम ने वहां पहुंचकर पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया है। हजारीबाग में पकड़े गए थे 270 अभ्यर्थी। देखिए, बीपीएससी की तरफ से तीसरे चरण की लिखित परीक्षा का आयोजन 15 मार्च को किया गया था और इसका प्रश्न पत्र पहले ही लीक हो गया था। 15 मार्च की सुबह करीब 5 बजे हजारीबाग के कुरा बदमा और बरही स्थित कोहिनूर होटल एवं मैरिज होटल में झारखंड पुलिस की मदद से सघन छापेमारी की गई थी और इस दौरान पाया गया कि होटल के सभी कई कमरों में अलावा मैरिज हॉल में 270 से अधिक अभ्यर्थियों को बैठाकर प्रश्न पत्र उत्तर रटवाया जा रहा था। मामले की जांच के लिए ईओयू ने एसपी के नेतृत्व में 8 सदस्यीय एसआईटी का गठन किया है और इसके बाद में पूरे मामले की तफ्तीश जारी है। तो देखिए, ये एक बहुत बड़ी खुलासा हुआ है प्रश्न पत्र लीक को लेकर। ऐसी और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।